स्वादिष्ट खाना खाने वाले और स्वादिष्ट खाना बनाने वाले सभी मित्रों को मेरी तरफ से बहुत बहुत राम राम। और मेरे यूट्यूब व्यूअर्स बहुत ज़्यादा मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये देखिए, मैं एक प्रकार के मावा के ऐसे लड्डू बनाने जा रही हूँ और मावा भी अलग प्रकार का बनाया मैंने। तो ये देखिए लड्डू जो है, ये बेसन ले लिया था मैंने लगभग डेढ़ दो कटोरी के लगभग, और इसमें मैंने बीच में घी डाल दिया मोयन के लिए और थोड़ा सा दूध डाल दिया दो तीन चम्मच। अब इसको क्या करना है, हमें एक मोटा बेसन बनाना है। मोटा बेसन बनाने की विधि मैंने बताई भी है आपको कि ये मोटा बेसन इसीलिए बनाते हैं हम ताकि इसके जो है ना क्रंची क्रंची लड्डू हमारे बेसन के बने। तो ये देखो भाई, हमने क्या करा कि यो बिल्कुल मोटा मोटा सा इसको सारे को अच्छी प्रकार से मिला दिया सारे में। और फिर ये देखो दस मिनट रेस्ट के लिए छोड़ना है ताकि इसका जो है ना अच्छी प्रकार से एक मोटा सा तैयार हो जाए बेसन। और ये देखो अब हमें क्या करना है, छलनी में इसको छान लेना है। छलनी में छानोगे तो बेस्ट रहेगा और मिक्सी में पीसोगे तो यूँ बिल्कुल महीन हो जाएगा। तो इसलिए इसको छलनी में छान छान के और ये मोटा मोटा सा बेसन जो है ना वो निकल के आ रहा है हमारा। तो ये सारा का सारा मैंने छलनी में छान लिया है। और अब मैंने जो है ये देखो एक प्रकार का मैंने अलग प्रकार का मावा बनाया है, इसकी भी मैं वीडियो डालूँगी। तो ये मावा जो है ना, चाहे तो आप वो ले सकते हो, नहीं तो मैं इसकी वीडियो डालूँगी। इसमें ज़्यादा मावा निकलता है दूध में। तो ये मैंने फ्रिज में रख दिया था, इसीलिए थोड़ा सख्त हो रहा है। अब इसको मिक्सी ग्राइंड में, ग्राइंडिंग जार में लेके और इसको पीसना है और एक दरदरा सा पेस्ट बनाना है। जिस तरह से चूरमा टाइप सा होता है ना जो प्रसाद में मिलता है, वैसा दरदरा सा पेस्ट बनाना है इसको। दरदरा सा पाउडर बना के, सॉरी पाउडर बनाना है। और ये देखिए एकदम मैंने सारा पीस लिया और दरदरा पाउडर बना लिया। ये देखो आगे घी ले लिया है, घी जो है गर्म हो गया है और इसमें हम डाल देंगे बेसन। और बेसन ने हमें कब तक पकाना है ये हम हमने दिखा देंगे। ये देखो पहले इस रंग का है बेसन, ना मैं कलर डालूंगी और किसी भी चीज़ में मैंने आपको पहले बताया कि कलर जो है ना वो बहुत हानिकारक है, कैंसर कारक है, इसीलिए कलर हम यूज़ नहीं करेंगे बिल्कुल किसी भी डिश में। मेरा जहाँ तक मेरा हो सके मैं कलर बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगी। तो इसका कलर का भी ऑप्शन आप लोगों को आगे मैं बता दूँगी यदि कलर डालने की ज़रूरत पड़ेगी तो। तो भाई देखो ये मैंने जो है बेसन सेक लिया है और यूँ नहीं कि भाई इसकी सुगंध आने लगी ना, नहीं, धीमे करना है गैस, लो मीडियम लो मीडियम, और उस पर यो बेसन सेकना है, तब जाकर अंदर तक यो बेसन भुनेगा। ये भी जो ग्राइंडिंग किया हुआ था ना जो मावा, यो हमने इसके अंदर डाल दिया है। बेसन जो है एकदम ब्राउन ब्राउन हो चुका था।
उसके बाद हमने इसमें ये डाला है मावा। ये देखो भाई, इतनी मतलब बढ़िया चीज़ मैंने आपको बतानी है। ये जो है जायफल ले लेना है और आधा जो है जायफल इसमें घिस देना है। तो ये इसका टेस्ट इतना बढ़िया आया ना, क्या बताऊँ, गजब का टेस्ट आया। इतने स्वाद लड्डू बने, बहुत ही स्वादिष्ट। एक भी लड्डू जो है मेरा दाना भी नहीं बचा। और ये देखो मैंने ले ली थी खांड। अब एक कटोरी के लगभग घी, डेढ़ कटोरी के लगभग बेसन और ये एक कटोरी के लगभग जो है वो खांड थी। या तो आप इसकी तगार बना सकते हैं, नहीं तो मैंने तो खांड यूज की थी। और ये देखो अच्छी तरह मिक्स कर देना है। और भाई देखो अब लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो कर दिया करो वीडियो ने मेरे प्यारे प्यारे यूट्यूब व्यूवर्स और सभी जो हैं साथी आगे देखने वाले, आगे ज़रूर ज़रूर इसको शेयर करना। ये मैंने कुछ काजू बादाम जो है वो मैंने भिगो के और इनको कट कर लिए थे और छिलका वगैरह उतार के और ये कट करके रख रखे थे मैंने कुछ। और ये देखो ये मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। इससे एक क्रंची सा आएगा, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे बहुत। ये देखिए हमारे लड्डू जो है इस प्रकार के बन के तैयार हो गए हैं। देखो ये बेहिसाजी करे है कि वीडियो मत काट कर खा लिया, बहुत स्वाद लगे, बहुत गजब के बड़े, बहुत टेस्टी बने। तो मेरा जो है आप सब बहुत बहुत निवेदन और आभार है कि वीडियो ज़रूर ज़रूर आपने सब्सक्राइब करनी है, देखनी है।